हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन Exercise सी जो हमारी चल रही है, चैप्टर 16 जो हमारा चल रहा है, उसके 6 नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। Such rules do not apply to you and I. ऐसे जो रूल्स हैं, रूल्स में बहुवचन है और डू लगा हुआ है। अगर यहाँ पे रूल लिखा होता तो डज लगा लेते, रूल्स लिखा है तो आप डू का प्रयोग कर रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल सही है साहब। Do not apply, हम पर अप्लाई नहीं होते हैं, टू you and I. यहाँ पे एरर अगर मैं ढूंढनी है तो एक बहुत सिंपल सा नियम आपको बता दूं दोस्तों, प्रेपोजिशन है ना, ये वर्ड आपने सुना होगा प्रेपोजिशन, जिसको in, on, at, to, below, behind, above, under, ऐसे बहुत सारे यूज लेते हैं। प्रेपोजिशन के बाद अगर मुझे यूज लेना है प्रोनाउन, तो मेरी कोशिश क्या रहे कि वो ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में रहे, सब्जेक्टिव में ना रहे। मेरी बात को शायद समझ पा रहे हैं आप। प्रेपोजिशन के बाद जो प्रोनाउन लेना है वो ऑब्जेक्टिव में रहे, सब्जेक्टिव में ना रहे। You subject और ऑब्जेक्ट दोनों में सेम होता है। I actually subject है और मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट चाहिए जो कि होता है मी। सो यहाँ पे बताऊंगा such rules do not apply to you and me हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो अप्लाई के बाद टू लिखा है ना, ये टू एक प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद कभी सब्जेक्टिव आता ही नहीं है। याद कर लो, नोट कर लो कॉपी में। प्रेपोजिशन के बाद मुझे जो यूज लेना है प्रोनाउन, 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 वो केवल ऑब्जेक्टिव केस होना चाहिए, वो सब्जेक्टिव केस नहीं चलेगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों बहुत ही शानदार ये आपके लिए series objective general English by SP Bakshi. लगातार चलती हुई किताब को अब इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, सीधी बात करूंगा आप लोगों के लिए। Don't be busy, be productive, एक बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन दोस्तों हमने लिखी है यहाँ पे। बहुत सारे लोग दोस्तों पढ़ाई करने वाले पढ़ाई में, बिजनेस करने वाले बिजनेस में, जॉब करने वाले जॉब में बिजी हैं, लेकिन हमें बिजी नहीं होना है दोस्तों। मैं एक्चुअली वो जो बिजी को हिंदी में जिसको हम कहते हैं व्यस्त है, कहते हैं ना साहब ये तो अपने काम में व्यस्त है। कई बार ये जो व्यस्त होता है ना, ये अस्त व्यस्त हो जाता है और आपसे ऐसा आपके साथ भी होता होगा। मेरा एक बहुत सिंपल व्यू आप लोगों के लिए ये है कि बिजी मत बनिए, प्रोडक्टिव बनिए। आप जिस भी कार्य में बिजी हैं उससे कुछ प्रोडक्टिव निकालिए, कुछ कार्य करके निकालिए। आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, ऐसा कई बार होता है कि दोस्तों आप पिछले तीन घंटे से सोच रहे हैं कि क्या पढ़ना है, कुछ पढ़ा नहीं गए। पिछले तीन घंटे से इधर उधर बुक्स आपके सामने हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं लेकिन कुछ निकाल के नहीं आ पाए।
वह जो व्यस्तता है, वह जो बिजीनेस है, वो कहीं नहीं लेके जाएगी। आपको क्या करना है दोस्तों, व्यस्त होने के साथ साथ अस्त व्यस्त नहीं होना है, प्रोडक्टिव होना है। प्रोडक्टिव का मतलब है कुछ ना कुछ जो कार्य आप करना चाह रहे हैं उसका कुछ आउटपुट निकले। आउटपुट निकलेगा तभी तो आप प्रोडक्टिव हो जाएंगे। सो मेरा बहुत सीधा सा सिंपल सा सजेशन है आप लोगों के लिए कि आप प्रोडक्टिव बनिए, कुछ करके दिखाइए, तब तो ये आपका व्यस्त होना काम का है, नहीं तो फिर कोई काम का नहीं है। यही चीज समझाना चाह रहा हूं दोस्तों मैं आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़े हम उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आज की मिठाई क्या आपने खाई दोस्तों? आज की मिठाई एक ऐसा हमारा कॉलम है जो हम हर वीडियो की शुरुआत में लेके आते हैं। एक अंग्रेजी का वर्ड हर बार लिखाते हैं, समझाते हैं, बताते हैं। और मैं चाहूंगा कि ये जो वर्ड है ना उसका यूज करें आप एक सेंटेंस के अंदर, आपके पास जो कमेंट बॉक्स है उसमें। सो, आज का वर्ड क्या है दोस्तों? आज का वर्ड है एसर्बिक। एसर्बिक, इसको एसर्बिक पढ़ते हैं, एसर्बिक खट्टा या कड़वा, सावर यानी खट्टा, बिटर यानी कड़वा। टेस्ट में जो खट्टा हो, कड़वा हो, अजीब सा एक टेस्ट आ रहा हो, एसर्बिक कहते हैं। जो मीठा नहीं होता, जो प्लेन फ्लैट नहीं होता, कुछ ना कुछ खटास है या कड़वाहट है, उसे कहा जाता है एसर्बिक। इसे एस्ट्रिजेंट या सावर तो कहते ही हम लोग। इसी को, एसर्बिक को एक और रूप में देखूं सी, ये तो हो गया उसका मटेरियलिस्टिक रूप कि उसको खट्टा है, कड़वा है। कई बार हम ऐसी बात बोल देते हैं जो किसी को कड़वी लग जाती है, मन खट्टा कर देती है, उसको भी एसर्बिक बोलते हैं। हार्श और कोरोसिव इन टोस्ट, इन टोन। आपकी टोन ही कोरोसिव है। कोरोसिव का मतलब क्या है? जिससे जंग लग जाएगी, जिससे काम खराब हो जाएगा, ऐसी टोन, बात करने की जो टोन होती है उसे कहते हैं acerbic. An acerbic tone piercing otherwise flowery prose. Otherwise flowery prose तो है, मतलब बहुत ही सुहावना अच्छा लग रहा है, लेकिन टोन कैसी है? कड़वी है। फिर टोन कड़वी है तो सारा काम खराब कर देती है। इसके कुछ और सिनोनिम भी दे रखे हैं। मोटा मोटा कहूं तो अनप्लीजेंट, जो सुहावनी ना लगे, जो सही और उचित ना लगे, उसे कहते हैं एसर्बिक। यहां हमने दोस्तों एक नया वर्ड सीखा है। मैं चाहूंगा इस वर्ड का प्रयोग जरूर आप अपने सेंटेंस में करें, इस वर्ड को नोट अपनी कॉपी में करें, मजा ही आ जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ना हमारा काम है। क्वेश्चन नंबर 6 रीजन के साथ बता चुका हूं आपको, कुछ रूल्स लिखवा चुका हूं आपको। मेरे को तो आगे बढ़ना है क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। It is a quarter to ten. दोस्तों वैसे तो आप सोचेंगे क्वार्टर टू टेन है तो अ लगाने की जरूरत क्यों है? एक्चुअली में अ लगाने की जरूरत है क्योंकि टू क्वार्टर्स टू टेन भी तो हो सकता है, जैसे हाफ एन आवर कह सकते हैं या half past ten, half to ten भी कह सकते हैं। कुल मिला के अ अपनी जगह पे सही है। It is a quarter. अ नहीं भी लगाओगे तो भी क्वार्टर कहलाएगा, अ लगाओगे तो भी कहलाएगा। बाय माय वॉच, दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ जो बाय है ना उसकी जगह कुछ इन लिखते हैं, कुछ एट लिखते हैं, कुछ ऑन लिखते हैं, सब गलत है।
हमेशा घड़ी के अंदर समय नहीं होता, घड़ी के ऊपर समय नहीं होता है, घड़ी के अनुसार समय होता है। और अनुसार को यही कहेंगे दोस्तों बाय माय वॉच। तो मैं कहना चाहता हूं भैया क्वार्टर टू टेन, वैसे एक वीडियो हमारा बना है जिसमें आपको टाइमिंग को लेके बताया है। क्वार्टर यानी पंद्रह मिनट है, दस बजने में बाकी है। टू का मतलब होता है बाकी है, पास्ट लिखा होता तो मतलब दस बज के पंद्रह मिनट हो चुके हैं। सो यहाँ पास्ट ने लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, दैट मीन्स ये सिंपल भाषा में कह रहा है दस बजने में पंद्रह मिनट कम है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए दोस्तों, आई लाइक रीडिंग, मुझे रीडिंग पसंद है, more than to play games. To play games नहीं होगा ना मेरे भाई, सोचो जरा, यहाँ जेरंड आया, यहाँ भी तो जेरंड ही आएगा ना, देन प्लेइंग। भाई जेरंड का कंपैरिजन जेरंड से ही तो करोगे आप। सो, आप कहना चाह रहे हैं I like reading more than playing games, game खेलूं उससे अच्छा मुझे रीडिंग अच्छा लगता है। सो, यहाँ पे अच्छा आप ये पूछेंगे सब साथ में तो बताया नहीं आपने। अरे भाई साथ में कोई एरर ही नहीं है तो कहाँ से बता दूं। सेवन नंबर नो एरर है और इसका मीनिंग मैं बता चुका हूँ। टेन नंबर में एरर है लेकिन एट नंबर में एरर है वो सी में है, टू प्ले की जगह प्लेइंग गेम्स हो जाएगा, रीजन के साथ बता दिया मैंने आपको। आगे बढ़ना हमारा काम है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। The sum and substance of this poem. Sum and substance का मतलब क्या है भैया? इसका जो सार है, इसकी जो बात है, जो इसके अंदर जो सार गर्भित बात कह रही है वो ये है, और वो क्या है? एज फॉलोज की जो नीचे लिखे निम्नलिखित है। और मजे की बात दोस्तों, एंड लगने के बाद भी इज लगाया है जो कि सही है, कोई गलती नहीं है, नो एरर है ये सेंटेंस, क्योंकि यहाँ सम एंड सब्सटेंस को एक साथ प्रयोग किया है। जैसे ब्रेड एंड बटर लगाने के बाद सिंगल हो जाते हैं, वैसे ही सम एंड सब्सटेंस का मतलब है ओवरऑल मोटा मोटा ये बात कहना चाह रही है पोएम, सम एंड सब्सटेंस कहते हैं उसे। सो नौ नंबर नो एरर है और सात नंबर भी नो एरर ही था आप लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं। The team was now in the field, team field में थी, यहां तक तो कोई आपत्ति नहीं है। And about to take their place, दोस्तों वो अपनी अपनी जगह ले रहे हैं, अलग अलग कहीं ना कहीं विभाजन शो हो रहा है। जब भी ऐसा होता है तब वर का प्रयोग करते हैं। जब वो देयर का प्रयोग करती है, अपनी अपनी जगह ले रही है, हर खिलाड़ी अपनी अपनी जगह लेगा। एक कलेक्टिव नाउन में जब विभाजन शो हो जाता है, अलग अलग अंतर शो हो जाता है, सबको अलग अलग ट्रीट किया जाता है, वहां हम वॉज की जगह वर का प्रयोग करते हैं। बस ये ध्यान रखें, मतलब उन्हें प्लूरल कंसिडर करना है, प्लूरल करना नहीं है उनका, कंसिडर उनको प्लूरल ही करना है। तो क्वेश्चन नंबर दस का एरर ए, ए यानी फर्स्ट पार्ट में है। ग्यारह नंबर दोस्तों, परहैप्स, परहैप्स को हिंदी में कहते हैं शायद, कहते हैं ना शायद मेरी शादी का ख्याल वाला, परहैप्स यानी शायद।
You know that, तुम्हें पता हो, I have pass the examination in 1990। यार अब बात बताओ मुझे, 1990 में पास किया था तुमने, ऐसा तुम कभी कहना चाह रहे हो? 2021 में कह रहे हो या 1991 में कह रहे हो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। पास्ट है ना मेरे भाई, पास तो कर चुके हो ना तुम, तो हैड लगाओगे, या तो हैड लगाओ, नहीं तो मैं तो कह रहा हूं कुछ लगाओ ही मत। I pass the examination simple ही रखो ना, हैड भी जरूरत कहां है, कर चुका था, ये एक अलग सेंस बनाएगा, लेकिन मैंने तो पास किया 1990 में, काम खत्म। तो हैड लगाओगे तो भी चलेगा, हैड नहीं लगाओगे तो भी चलेगा, हैव जरूर हटेगा, बस ये याद रखना है। That is the most important part, so error is in B part. आज के आखिरी प्रश्न पे आ जाते हैं, 12 number. The teacher kept advising us to work hard. Kept us, kept के नहीं भैया एक बात बताओ, केप्ट यानी रखना, अब एडवाइजिंग रखती रही नहीं, यहां एक फ्रेजल वर्ब का प्रयोग किया जाएगा, फ्रेजल वर्ब आएगी यहां पे, keep on. Kept on advising us, लगातार मुझे एडवाइस करती रही, हमें टीचर जो है एडवाइस करता रहा, करती रही कि भैया वर्क हार्ड कर लो नंबर आ जाएंगे, वर्क हार्ड कर लो नंबर आ जाएंगे। हम भी तो यही कर रहे हैं। Digital tyari भी आपके लिए कीप ऑन एडवाइजिंग है, लगातार आपको सलाह देती है, पढ़ाई कर लो, हार्ड वर्क कर लो, स्मार्ट वर्क कर लो, कुल मिला के कार्य करोगे तो निष्पत्ति होगी। एंड एक चीज और जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, डोंट बी बिजी, केवल बिजी होने से काम नहीं चलेगा, बी प्रोडक्टिव, कुछ आउटपुट निकालो, आउटपुट ओरिएंटेड कार्य करो। आपको लग रहा है कि समय वेस्ट हो रहा है, उसी समय रुको, ये देखो और सोचो और समझो कि समय कहां वेस्ट हो रहा है और उसको और बेहतर करने के लिए चला दो। तो यहां आज की सभा समाप्त होती है, आज का अध्याय, आज का वीडियो, आज का लेसन फिनिश होता है। 13 नंबर से जो आगे के क्वेश्चंस हैं अगले वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए बने रहिए, आप ही का प्यारा चैनल है Digital Tyari. Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.